Class 11 chapter number 20 geometric progression RD Sharma exercise 20.2 का एग्जाम्पल नंबर 1 है। If the sum of the three numbers in GP is 38 and their product is 1728, find them. तो हमें क्या करना है, वो तीन नंबर्स निकालने हैं। तो आप देखो, हम अगर प्रोडक्ट दिया हुआ हो तो हम स्पेशल वाले नंबर्स लेते हैं, ठीक है। और अगर प्रोडक्ट नहीं दिया हुआ ना तो वही सिंपल जो हम लेते थे A A R A R square लेते हैं, ठीक है। तो अब देखो हमें प्रोडक्ट दिया हुआ है तो हम कौन से तीन नंबर्स लेंगे, हम ये तीन नंबर्स लेंगे, A upon R A A R, ठीक है। हम ये तीन नंबर लेंगे। तो आप लेट कर लो, let let A upon R A A R be three numbers, be three numbers in P, ठीक है। अब देखो हमें इनका सम दे रखा है, सम क्या दिया हुआ है, सम 38 दिया हुआ है और प्रोडक्ट, प्रोडक्ट दिया हुआ है 1728। तो आप पहले ना प्रोडक्ट का यूज कर लो, A into R into A into A R, तो आर से आर कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा A cube which is equal to 1728। अब 1728 किसका क्यूब है, 1728 किसका क्यूब है, 1728, हम्म, ये हो जाएगा ए क्यूब। और 1728 जो है ना वो इसको आप 12 का क्यूब लिख सकते हो, तो आप इसको लिख दो 12 का क्यूब। तो when bases are same, when powers are same, तो बेसेस भी सेम हो जाएंगे, तो ए इक्वल टू 12। तो हमें यहाँ से ए की वैल्यू मिल गई 12, ठीक है। उसके बाद अब देखो हमें, अब हम, हमें ना सम दे रखा है और बेसिकली यही तीन नंबर हमें निकालना है। तो अगर हमें ये तीन नंबर्स निकालने हैं तो हमें क्या निकालने पड़ेंगे, ए और आर निकालने पड़ेंगे, ठीक है। इसलिए ए तो हमें यहाँ से मिल गया, लेकिन हमें अब हमें आर चाहिए, तो आर कैसे, तो उसके लिए सम दिया हुआ है ना, तो आप इन सारे का सम कर दो, A upon R plus A plus A R which is equal to 38। अब देखो सारे में ए कॉमन है तो ए को कॉमन कर लो, 1 plus R plus 1 plus R which is equal to 38। A की वैल्यू है 12, तो 1 upon R plus 1 plus R which is equal to 38।
कैंसिल कर लो, ये हो जाएगा नाइनटीन और ये हो जाएगा सिक्स, यही होगा। और तो और तो कैंसिल नहीं होने वाला, और सिंप्लीफिकेशन हो नहीं पाएगा। अब आप यहाँ पे एलसीएम ले लो तो ये हो जाएगा one plus r plus r square upon में r which is equal to nineteen, ठीक है। अब हम क्या करो, इसको इधर शिफ्ट करो और इसको अंदर मल्टीप्लाई कर लो, तो six into one six, six into r six r, six into r square six r square which is equal to nineteen r, ठीक है। अब आप इस नाइनटीन आर को इधर लेकर आ जाओ, six square plus six r plus six minus nineteen r which is equal to zero, तो ये हो जाएगा six r square, six r minus nineteen r minus thirteen r plus six which is equal to zero, ठीक है। तो हमारे पास ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना। अब आप मिडिल टर्म स्प्लिट करो, मिडिल टर्म हम स्प्लिट कैसे करेंगे, तो आप क्या करो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, six into six r square ये हो जाएगा thirty six r square, six into six r square ये हो जाएगा थर्टी सिक्स आर स्क्वायर। अब आप माइनस थर्टीन आर को ऐसे ब्रेक करो सो that कि इन दोनों का जो प्रोडक्ट आए वो आ जाए थर्टी सिक्स एक्स स्क्वायर। तो हम कैसे ब्रेक करेंगे, आप सोचो एक बार, हम जब तक खुद नहीं सोचोगे ना तब तक नहीं आएगा। तो आप इसको लिखो minus nine r minus four r, minus nine r minus four r minus thirteen r, और अब जब इन दोनों का प्रोडक्ट करोगे तो उसका जो मतलब इन दोनों का प्रोडक्ट आने के बाद क्या आएगा, थर्टी सिक्स आर स्क्वायर, ठीक है। तो आप इसको लिख दो ऐसा, तो six r square minus thirteen r के जगह हम लिख रहे हैं minus nine r minus four r plus six which is equal to zero. आप देखो इन दोनों में क्या कॉमन है, इन दोनों में थ्री आर कॉमन है, तो आप इन दोनों में थ्री आर कॉमन कर लो, तो ये हो जाएगा three r sorry sorry two r minus three, और इन दोनों में माइनस टू कॉमन कर लो तो ये हो जाएगा two r minus three which is equal to zero. अब देखो दोनों में क्या कॉमन है, टू आर माइनस थ्री और पीछे रह जाएगा three r minus two which is equal to zero. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा two r minus three equal to zero और three r minus two equal to zero. तो यहाँ से आर की वैल्यू आ जाएगी, इसको इधर से उसको थ्री और इस टू को नीचे लाओ तो थ्री अपॉन टू, तो एक आर की वैल्यू आई थ्री अपॉन टू और इस टू को इधर से करो तो थ्री आर और फिर थ्री को नीचे ले आओगे तो टू बाई थ्री हो जाएगा, आर की वैल्यू हो जाएगी two by three, that is it, ठीक है। अब अब देखो आर की वैल्यू आ गई, ए की वैल्यू आ गई, अब ये तीन नंबर निकालना कोई तो बड़ी बात रह गई, ये तो हम चुटकी में निकाल लेंगे। निकालो तीन नंबर, तो numbers are when when a equal to twelve r equal to three by two, तो नंबर्स क्या होंगे, पहला ए अपॉन आर, तो ट्वेल्व अपॉन में आर थ्री बाई टू, तो ये टू पर जाएगा तो ये हो जाएगा twelve, twelve into two upon में थ्री, थ्री से कैंसिल होगा फोर इंटू टू एट हो जाएगा। फिर है ए, तो ए हो जाएगा ट्वेल्व, फिर है ए आर, तो आप इन दोनों को सिंपली मल्टीप्लाई करोगे तो इस टू से ये ट्वेल्व का कैंसिल होगा सिक्स, और सिक्स इंटू थ्री एटीन। ठीक है, तो आप देखो एक बार इसी तरह से when a equal to twelve r equal to two by three, तो अब ए अपॉन आर, तो आप जब अच्छा कर ही लो आप, फिर मैं बताता हूँ। तो ए अपॉन आर, तो ए है ट्वेल्व और अपॉन में टू अपॉन थ्री, तो इससे ये कैंसिल होगा सिक्स, ये ऊपर जाएगा एटीन हो जाएगा एटीन, फिर ए ट्वेल्व और फिर है ए आर, इन दोनों मल्टीप्लाई करोगे ये इससे कैंसिल होगा फोर और फोर इंटू टू एट। ठीक है, तो अब देख लो क्या हुआ, इन दोनों में क्या ही चेंज हुआ है, कुछ भी तो नहीं चेंज हुआ, बस हमने इसको रिवर्स ऑर्डर में लिखा है, क्योंकि आप देखो इसका जो आर है वो क्या है टू बाई थ्री है और इसका आर है थ्री बाई टू। तो जब भी अगर किसी भी दो सीक्वेंस का कॉमन रेशियो मतलब कॉमन रेशियो रेसिप्रोकल में हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता ज़्यादा, जो मतलब अगर इस वाले रेशियो के साथ सीक्वेंस ऐसे बन रहे हैं ना तो आप इसका ऑर्डर रिवर्स कर दो तो रेशियो भी मतलब रेशियो का क्या हो जाता है, रेशियो जो होता है वो रेसिप्रोकल में चेंज होता है, मतलब रेसिप्रोकल कर दे, हो, हो जाता है रेशियो का। मैं क्या बोल रहा हूँ, मतलब अगर आप अगर आप रेशियो को रेसिप्रोकल कर दो ना तो ऑर्डर जो होंगे वो रिवर्स में हो जाएंगे। ठीक है, जो ओरिजिनल रेशियो था, मतलब इस आप समझो ऐसा कि ये एक रेशियो है कॉमन रेशियो और इससे ये सीक्वेंस है, अगर हमने इस वाले रेशियो के को मतलब रेसिप्रोकल कर दिया तो ये जो सीक्वेंस है ना इसको भी आप रिवर्स ऑर्डर में लिख दो तो दोनों में कोई चेंज नहीं हो जाएगा, फिर सेम ही आ जाएगा। ठीक है, मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ ना कि अगर कोई सीक्वेंस है, ठीक है, हमारे पास कोई सीक्वेंस है as two four eight and up to so on. अब देखो इसका जो कॉमन रेशियो है टू है, ठीक है, अगर आपने रेशियो का रेसिप्रोकल कर दिया ना तो ये जो सीक्वेंस है इसको आप रिवर्स ऑर्डर में लिख दो। अगर आप इस वाले सीक्वेंस को रिवर्स ऑर्डर में लिखते हो ना तो जो रेशियो होगा वो वन बाई टू होगा, यही मैं बोलना चाह रहा था। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर टू है, if the continued product of three numbers in GP is 216 and the sum of the product in pairs is 156, find the numbers. अब देखो हमें प्रोडक्ट दिया हुआ है, ठीक है, प्रोडक्ट दिया हुआ है तो हम कौन से तीन नंबर लेंगे, स्पेशल वाले, ये वाले तीन number. Let A upon R, A A R. अब देखो कंटिन्यू, ऐसा नहीं कि आप बीच बीच में से कोई भी नंबर ले। अब देखो ये पूरा कंटिन्यूअस है एकदम, बीच में कहीं पे ब्रेक नहीं आ रहा है। अगर ब्रेक आ जाए तो फिर वो जो होता है ना, वो ज़रूरी नहीं है कि जीपी में होता ही हो, होगा ही होगा, ठीक है। जैसे आप ऐसा ले लो A R A R cube और ए आर सेवन। अब देखो आपने कुछ ना कुछ ब्रेक कर दिया, ये टर्म है ए टू, ये टर्म है ए फोर और ये टर्म है ए एट, तो आपने ब्रेक कर दिया, तो ब्रेक कर दिया ना, तो फिर ये सीक्वेंस ज़रूरी नहीं कि जीपी में रहेगा ही रहेगा, ठीक है। इसलिए कंटिन्यूड नंबर्स हमें लेने हैं और जिनका प्रोडक्ट क्या है 216। Let A upon R A A A R be three numbers in JP. Sum दिया हुआ है हमें, सॉरी सॉरी प्रोडक्ट दिया हुआ है, प्रोडक्ट है 216 और sum of the product in pairs, sum of the product in pairs. अब देखो अब इसका मीनिंग क्या होता है, sum of the product in pair. Pair का मतलब है मतलब अगर हम पेयर का मतलब होता है दो, अगर हम इसे हिंदी में कहें तो जोड़ा, तो जोड़े में कितने होते हैं, दो ही चीज, मतलब एक, एक जोड़ा में क्या होता है, दो चीज होते हैं, ठीक है, ठीक है। वही मैं वही जोड़ा की बात कर रहा हूँ जो आप समझ रहे हो, वो जोड़ा की बात नहीं कर रहा मैं। जैसे हम बोलते हैं ना one pair of shoes, one pair of shoes का मतलब क्या होता है कि दो शूज होंगे, ठीक है। ऐसा, ऐसा तो नहीं होना कि आपके पास एक ही हो, कैसे पहन पाओगे उसको, नहीं पहन पाओगे ना, तो इसलिए जोड़ा होना जरूरी है। तो जोड़े में पेयर मतलब जोड़ा और जोड़ा मतलब दो, मतलब दो तो आप क्या करो कि आपके पास तीन नंबर है ना, आप दो दो के पेयर बना दो और दैट इज, और उनका सम कर दो। पहले आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, प्रोडक्ट इन पेयर, मतलब आपने इन दोनों का पेयर बनाया तो इन दोनों का प्रोडक्ट करो, प्लस फिर इन दोनों का पेयर बना लो, प्लस फिर प्लस और फिर इन दोनों का पेयर, इतनी पेयर बनेंगे ना। अब देखो टोटल कितने थे ऑप्शन थे आपके पास, थ्री, और पेयर बनाने के लिए एक टाइम में कितना चाहिए, दो, दैट इज थ्री सी टू, तो थ्री ही आएगा। तो पॉसिबल जो पेयर्स थे वो यही तीन थे, ठीक है। और अब इनका प्रोडक्ट भी क्या है, इनका प्रोडक्ट है two hundred sixteen, A A upon R into A into A R which is equal to two hundred sixteen. तो आर से R cancel, A into A into A, A cube which is equal to two hundred sixteen, तो ये हो जाएगा ए क्यूब। और टू हंड्रेड सिक्सटीन को हम क्या लिख सकते हैं, टू हंड्रेड सिक्सटीन को हम लिख सकते हैं सिक्स का क्यूब, तो ये हो जाएगा सिक्स का क्यूब, तो यहाँ से ए की वैल्यू हो जाएगी सिक्स, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व करो तो आप देखो आर से आर कैंसिल, इन इन सब सारे में क्या है ए स्क्वायर कॉमन है, तो A square one upon R plus one plus R which is equal to one fifty six, A square six का स्क्वायर थर्टी सिक्स, और यहाँ पे आप एलसीएम ले लो तो ये हो जाएगा one plus R plus R square upon R which is equal to one fifty six. तो आप देखो इसको थ्री से कैंसिल करोगे तो ये हो जाएगा ट्वेल्व, इसको थ्री से कैंसिल करोगे तो फिफ्टी टू, फिफ्टी टू, ठीक है। और कैंसिल हो जाएगा ये, ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स और ये हो जाएगा सिक्स, ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा थर्टीन, तो ये हो जाएगा three one plus R plus R square, और इस आर को उधर शिफ्ट करो तो ये हो जाएगा थर्टीन आर, ठीक है, थर्टीन आर। आप अंदर मल्टीप्लाई करो, three into one three, three into R three R, और three into R square three R square which is equal to thirteen R. इस थर्टीन आर को इधर लेकर आ जाओ तो three R square plus three R plus one three minus thirteen R which is equal to zero, तो ये हो जाएगा three R square minus ten R plus three which is equal to zero.
अब आप मिडिल टर्म स्प्लिट करो, आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, three r square into three ये हो जाएगा नाइन आर स्क्वायर। अब आप इस माइनस टेन आर को ऐसा ब्रेक करो सो that कि इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो क्या आ जाए, नाइन आर स्क्वायर आ जाए, ठीक है। तो आप माइनस टेन आर को क्या लिखोगे सो that कि उन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो minus nine sorry nine r square आ जाए। तो आप इसको लिखो minus nine r minus r, तो ये हो जाएगा three r square minus r nine r minus r plus three which is equal to zero. तो इन दोनों में थ्री आर कॉमन तो पीछे रह जाएगा आर माइनस थ्री, इन दोनों में माइनस वन कॉमन तो पीछे रह जाएगा r minus three which is equal to zero. अब आप देखो दोनों में क्या कॉमन है, दोनों में आर माइनस थ्री कॉमन है, दोनों में क्या कॉमन है, आर माइनस थ्री कॉमन है। तो आप आर माइनस थ्री कॉमन करो तो पीछे रह जाएगा three r minus one which is equal to zero. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, r minus three equal to zero और three r minus one equal to zero. तो यहाँ से आर की वैल्यू आ जाएगी थ्री और यहाँ से आर की वैल्यू आ जाएगी वन अपॉन थ्री। तो आर की दो वैल्यूज आ गई और ए की वैल्यू थी है हमारे पास, ठीक है। तो बस अब हमें क्या करना है, वैल्यू निकालनी है। तो numbers are when a equal to six and r equal to three, तो यहाँ पे ए अपॉन में आर, तो सिक्स अपॉन में थ्री टू हो जाएगा, फिर ए ए सिक्स है और फिर a r six into three eighteen, और फिर next when a equal to six and r equal to one by one upon three. तो अब देखो यहाँ पर आर क्या था थ्री और थ्री का रेसिप्रोकल करो तो वन अपॉन थ्री। तो इसको आपको सॉल्व करने का भी जरूरत नहीं, ये जो सीक्वेंस आई ना इसको आप बस रिवर्स ऑर्डर में लिख दो, यही हो जाएगा, ठीक है। अगर आपने रेशियो का रेसिप्रोकल करा है तो वो जो सीक्वेंस है ना उसको आप रिवर्स ऑर्डर में करो तो दोनों में मतलब वही वही हो जाएगा उस वाले मतलब उस वाले रेशियो के साथ सीक्वेंस, ठीक है। ठीक है, तो आप देखो एक बार फिर हम आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर थ्री है, find three numbers in GP whose sum is thirteen and the sum of whose square is ninety one. आप देखो ध्यान से इसको देख लो, यहाँ पे बोला है तीन नंबर्स है जीपी में जिनका सम थर्टीन है और उनका स्क्वायर का जो सम है वो नाइन्टी वन है। कहीं पे भी प्रोडक्ट नहीं दिया हुआ, तो हम इस बार कौन से तीन नंबर्स लेंगे, हम इस बार ये वाले तीन नंबर्स लेने वाले हैं। Let A, A R, A R square be three numbers, be three numbers in GP, ठीक है। हम ये तीन नंबर्स लेंगे। अब देखो इनका सम, सम दिया हुआ है हमें थर्टीन और भी कुछ दिया हुआ है, sum of their square equal to is ninety one. Sum तो सिंपली सम करो आप इनका, A plus A R plus A R square which is equal to thirteen. इनमें से आप ए कॉमन करो तो ये हो जाएगा one plus R plus R square which is equal to thirteen. इसको आप रिलेशन वन बोल लो, ठीक है। और sum of their square, sum of their square का मतलब है कि आप पहले इसका स्क्वायर करो, ए का स्क्वायर करोगे ए स्क्वायर, फिर प्लस फिर इसका स्क्वायर तो ए आर का स्क्वायर, फिर प्लस फिर अब इसका स्क्वायर, ठीक है, कुछ ऐसे स्क्वायर करके सम करना है ऐसा कुछ, ठीक है। सम ऑफ देयर स्क्वायर मतलब उनका स्क्वायर करो और फिर सम कर लो, तो ये हो जाएगा A square, A square R square plus A square R की पावर फोर, सिंपली मल्टीप्लाई कर दिया, पावर तो मल्टीप्लाई होता है ना, which is equal to ninety one. अब आप देखो दोनों में से आप ए स्क्वायर कॉमन करो तो ये हो जाएगा one plus R plus R square R की power four which is equal to ninety one. तो इससे आप रिलेशन टू सपोज कर लो, ठीक है। अब आप क्या करोगे सोचो, तो आप क्या करो, पहले आप इन दोनों को डिवाइड कर दो। Now dividing equation one and equation two, तो ये हो जाएगा A R R square upon में A square one plus R square plus में आर की power four which is equal to thirteen upon में नाइन्टी वन, ठीक है।
और इसको इससे कैंसिल होगा तो सेवन में कैंसिल हो जाएगा, इस ए से ये ए कैंसिल हो जाएगा, तो ये इधर जाएगा तो seven one plus R plus R square which is equal to A one plus R square plus R की पावर फोर। ठीक है, अब आप क्या करो ना, एक ए तो यहाँ पे डिस्टर्बेंस के लिए है, तो हमें इस ए को हटाना पड़ेगा। कैसे हटाओगे? बिल्कुल इस वाले की मदद लेंगे हम। यहाँ से ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, ए की वैल्यू आ जाएगी थर्टीन अपॉन में one plus R plus R square, ये हो जाएगा thirteen upon one plus R plus R square into one plus R square plus R की पावर फोर। ठीक है, अब इसको इधर शिफ्ट कर तो ये हो जाएगा seventeen sorry seven one plus R plus R square का whole square which is equal to thirteen one plus R square plus में आर की पावर फोर। अब आप इसको ओपन करो, अब देखो ए का स्क्वायर, आप यहाँ पे A plus B plus C का होल स्क्वायर लगा दो, तो ये क्या होता है A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus में टू सी ए। ठीक है, तो ये हो जाएगा वन का स्क्वायर वन, आर का square R square, R square का स्क्वायर आर की power four plus two A B, ये हो जाएगा two into R into one R plus two R square into R cube R cube plus two R square into one R square which is equal to thirteen one plus R square plus R की power four. Seven plus seven R square plus seven R की power four plus fourteen R plus में फोर्टीन आर क्यूब और plus fourteen R square which is equal to thirteen plus thirteen R plus thirteen R square plus thirteen R की पावर फोर। ठीक है, तो अब इसको इधर अब देखो सेवन आर की पावर फोर इधर आएगा तो माइनस थ्री आर की पावर फोर हो जाएगा, तो ये बचेगा माइन फोर आर की पावर फोर। इसी तरह से seven R R square minus इधर आके माइनस थ्री आर स्क्वायर, तो ये हो जाएगा प्लस में फोर आर स्क्वायर और फिर प्लस में फोर्टीन आर क्यूब और फिर फोर्टीन आर और इसको आप इधर लेकर आओगे तो क्या हो जाएगा, कुछ तो मिस्टेक करा है मैंने, ये आर तो नहीं होना था ना, ये आर कहाँ से हो जाएगा, तो थर्टीन ये नहीं होने वाला था। तब देखो आर क्यूब तक हमने लिखा ना, फिर हो जाएगा फोर्टीन आर प्लस में फोर्टीन आर और ये भी तो है फोर्टीन आर स्क्वायर, तो इसमें ये हो जाएगा एटीन आर स्क्वायर और ये थर्टीन इधर आएगा तो सेवन माइनस थर्टीन माइनस का six which is equal to zero. Two R की power four plus seven R cube plus nine R square plus seven R minus six which is equal to zero. मैंने भी ना क्या करा, ये थर्टीन आर की पावर फोर, ये थर्टीन आर स्क्वायर हो जाएगा ना, और आर क्यूब कैसे आ सकता है, हाँ ठीक है आर क्यूब आ सकता है, नो प्रॉब्लम। तो इसे हम थोड़ा सा वापस से हमें ठीक करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा फोर्टीन सेवन आर की पावर फोर और ये इधर आएगा, या फिर हम सारे को उधर ही शिफ्ट करते हैं, उधर और ज़्यादा है ना, थर्टीन आर की पावर फोर माइनस में सेवन आर की पावर फोर, तो ये हो जाएगा सिक्स आर की पावर फोर, फिर क्यूब वाला तो एज इट इज़ आएगा, फिर स्क्वायर वाला तो ये हो जाएगा सिक्स आर स्क्वायर, फिर आर वाला तो एज इट इज़ आएगा, और फिर ये इधर आएगा तो plus six which is equal to zero, ये इक्वेशन हमारे पास बनेगी। ठीक है, तो ये हो जाएगा थ्री आर की पावर फोर माइनस में seven R cube plus three R square minus seven R plus में three which is equal to zero. ठीक है, अभी भी कहीं ना कहीं उसमें कुछ गलती हो रही है मुझसे।
अब कहाँ मिस्टेक हो रहा है, ये तो क्वेश्चन मैंने काफ़ी लेंथी कर ली। सेवन आर स्क्वायर प्लस में fourteen, twenty one R square उधर जाएगा तो यहाँ पे बचना था माइनस का एट आर स्क्वायर। अभी भी कहीं ना कहीं दिक्कत तो हो ही रही है, मुझे लग रहा है ये, ये तो गलती पे गलती हो जा रहा है। ये लास्ट बार ट्राई करना वरना मैं फिर से सॉल्व करूँगा। So for so so sorry for that कि तो मिस्टेक हो जा रहा है। थर्टीन आर की पावर फोर, ये हो जाएगा सिक्स आर की पावर फोर, फिर क्यूब वाला उधर शिफ्ट करेंगे minus fourteen R cube, fourteen R square plus में seven R square, twenty one R square उधर जाएगा तो माइनस एट आर स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे माइनस का फोर्टीन आर और ये उधर जाएगा तो प्लस का सिक्स, सॉरी सॉरी हाँ प्लस का six equal to zero, two common, यही बनेगा मेरे हिसाब से तो यही बन रहा। इस वाले तरीके से तो बहुत ही लेंदी जाने वाला है, दूसरा कुछ सोचना पड़ेगा। तो आप ऐसे मत करो, आप ऐसे कर लो, क्या करो, ये है ना आपके पास A one plus R plus R square which is equal to thirteen, आप स्क्वायरिंग कर लो। बेसिकली हमें ए और आर की वैल्यू निकालनी है ना, तो ये हो जाएगा A square one plus R plus R square का whole square which is equal to thirteen का स्क्वायर करोगे तो वन सिक्सटी नाइन हो जाएगा। ए स्क्वायर ओपन करोगे तो ये हो जाएगा वन प्लस, अब देखो ये हो जाएगा, यहाँ पर आप आर की जगह थ्री रिप्लेस करोगे फिर डिवाइड करोगे बहुत लंबा प्रोसेस हो जाएगा। R equal to three replace करोगे तो सेटिस्फाई कर जाएगा, फिर इस थ्री को इधर लेके आओगे तो आर माइनस थ्री से इस पूरे को डिवाइड करोगे ना तो फिर एक पावर रिड्यूस होगी, फिर दूसरा के लिए बहुत लेंथ जाएगा, इसलिए हम ना वैसे नहीं करेंगे।
ये हो जाएगा आर स्क्वायर प्लस आर की पावर फोर प्लस यही बेसिकली यही बनेगा टू आर प्लस में two r cube plus two r square which is equal to one sixty nine, ठीक है। ये हो जाएगा ए स्क्वायर। अब इनको आप एक ब्रैकेट में कर लो, इनको एक बैक एक तरफ कर लो। ये हो जाएगा one plus r square plus में आर की power four plus a square और आर कॉमन, तो ये हो जाएगा, और टू भी कॉमन कर लो, one plus r plus r square, ठीक है, आर क्यूब की जगह r square which is equal to one sixty nine. अब अब देखो इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू है नाइन्टी वन और इसकी वैल्यू क्या है थर्टीन अपॉन में थर्टीन अपॉन में ए, तो ए से ए कैंसल, इस नाइन्टी वन को आप इधर लेकर जाओ तो ये हो जाएगा टू ए आर इंटू में thirteen which is equal to ये इधर जाएगा तो वन सिक्सटी नाइन, ये हो गया सिक्सटी नाइन और इधर नाइन, ये हो जाएगा सेवेंटी एट, ये हो जाएगा सिक्स और ये हो जाएगा थ्री, तो ये हो जाएगा a r which is equal to three. तो यहाँ से ए की वैल्यू आ जाएगी आर अपॉन में, सॉरी सॉरी थ्री अपॉन में आर। अब आप इसको ना यहाँ पर रिप्लेस कर दो, three upon r one plus r r square which is equal to thirteen, इस आर को इधर ले जाओ तो ये हो जाएगा three into one plus r plus r square which is equal to thirteen r, ये हो जाएगा थ्री प्लस में three r plus three r square which is equal to thirteen r, ये हो जाएगा three r square thirteen r, और आप इस सॉरी थ्री आर और इस आप थर्टीन आर को इधर ले जाओ, three r minus thirteen r minus का टेन आर प्लस में three which is equal to zero. अब आप मिडिल टर्म स्प्लिट करो तो आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा नाइन आर स्क्वायर, और आप माइनस टेन आर को ऐसा ब्रेक करो सो that कि उन दोनों का प्रोडक्ट जो है वो नाइन आर स्क्वायर बन जाए, ठीक है। तो आप ब्रेक कर दो इसको, थ्री आर स्क्वायर किस में ब्रेक करोगे, minus nine r minus r, देख लो इन दोनों का प्रोडक्ट बन रहा है nine r square plus three which is equal to zero. इन दोनों में थ्री आर कॉमन है तो ये हो जाएगा आर माइनस थ्री, इन दोनों में माइनस वन कॉमन है तो r minus three which is equal to zero. अब आप इन दोनों में आर माइनस थ्री कॉमन करो तो पीछे रह जाएगा three r minus one which is equal to zero. तो यहाँ से आर की दो वैल्यूज आ जाएंगी, एक थ्री और एक वन अपॉन थ्री, बस खत्म हो गया क्वेश्चन। तो इस, इस वाले मेथड से इसलिए सॉल्व हो गया।
तो इसलिए हमें इजी वाले मेथड सीखने हैं, ऐसे नहीं कि हमें ये वाला कॉम्प्लिकेटेड करके हम उसी मेथड से लगे हुए हैं, दिक्कत हो जाता है कभी कभी ऐसे। अब हम क्या करूँ, बेसिकली ए तो हमने निकाला नहीं है, बिल्कुल ए तो आ ही जाएगा ना। ए क्या है, ए था हमारा थ्री अपॉन में आर, तो when R equal to three तो ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ से थ्री अपॉन में थ्री वन, और R equal to one upon three तो ए हो जाएगा नाइन। देखो थ्री अपॉन में वन अपॉन थ्री, ये थ्री ऊपर जाएगा तो थ्री इंटू थ्री नाइन हो जाएगा, ठीक है। तो बस आप नंबर्स निकाल लो, तो numbers are when R equal to three A equal to one, तो ए, ए है वन, फिर ए आर तो थ्री इंटू वन थ्री, फिर ए आर स्क्वेयर, तो आर का स्क्वेयर थ्री का स्क्वेयर नाइन, और नाइन इंटू वन नाइन ही हो जाएगा। इसी तरह से when A equal to nine R equal to one upon three, तो फिर ए है पहले तो ए, अब देखो बेसिकली क्या हुआ है, यहाँ पे रेशियो था थ्री, यहाँ पे रेशियो है वन बाई थ्री, रेशियो का रेसिप्रोकल हो गया ना, तो आप इसको बस रिवर्स ऑर्डर में लिख दो, दैट इज इट, ठीक है। आपको दोबारा निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप देखो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं, इसको हम ट्राई करते हैं एक मिनट, अब दो तीन मिनट दो मुझे, अब इतना डिले हो ही गया तो मैं ट्राई कर लेता हूँ एक बार, क्या थ्री सेटिस्फाई करेगा। ये हो जाएगा टू फोर थ्री माइनस आर का क्यूब, क्योंकि टू तो नहीं कर पाएगा, वन तो कर ही नहीं रहा है, माइनस वन भी नहीं कर रहा है, तो थ्री करके देखते हैं। थ्री थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, और ट्वेंटी सेवन को अगर हमने सेवन से करा तो ये हो जाएगा वन एटी नाइन, थर्टी सिक्स, वहाँ पर रिप्लेस करेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री रिप्लेस करें तो ट्वेंटी वन और प्लस में सिक्स, क्या ज़ीरो बन रहा है? आप देखो एक कुछ एक बार चेक करो, तो ये हो जा रहा है फिफ्टी सेवन। फिफ्टी सेवन को अगर हमने इसमें ऐड करा ना तो क्या बनेगा, two thirty nine, two thirty nine और उसके बाद हमें सेवन ऐड करना है तो two thirty nine, two forty six बन रहा है। और इधर भी हम अगर हम सिक्स ऐड कर दें तो टू फोर्टी नाइन बन रहा है। कुछ तो प्रॉब्लम अभी भी है। थ्री रिप्लेस करा, बात नहीं बना, इक्वेशन तो यही बनेगा ना। जैसे हमारा आंसर तो आ चुका है, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी मैं एक बार चेक कर ले रहा हूँ कि ऐसे क्यों नहीं बन रहा। हो सकता है शायद कोई इशू आ रही हो इस इक्वेशन में। माइनस सेवन आर प्लस में सिक्स, टू रिप्लेस करेंगे तो तो नहीं ही हो पाएगा। अगर हम माइनस थ्री रिप्लेस करते तो ये भी प्लस का हो जाएगा, ये भी प्लस का हो जाएगा, तब तो बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा। इसलिए माइनस पे तो नहीं जा पाएगा, हमें पॉजिटिव ही रिप्लेस करनी पड़ेगी चीज़ें। ठीक तो करा था ना, nine into four thirty six और ये वन एटी नाइन ही बन रहा है ना, वन एटी नाइन ही बन रहा है। थ्री की पावर फोर एटी वन और एक थ्री आगे था तो टू फोर्टी थ्री, ये भी सही है। यहाँ पे बेटे थ्री ना होगा, हम्म, ये टू फोर्टी सिक्स और ये टू फोर्टी सिक्स हो गया, मतलब बेसिकली थ्री पर ये ज़ीरो बन रहा है। हम आर को जगह थ्री रिप्लेस करें तो ये सेटिस्फाई किया, तो आप क्या करना, आर माइनस थ्री से इस पूरे इक्वेशन को डिवाइड करना। वैसे हम बेसिकली करते थे आर माइनस थ्री से आप डिवाइड करो, माइनस फोर आर स्क्वायर, इसको आप आर माइनस थ्री से डिवाइड करना, थोड़ा सा लेंथी हो जाएगा लेकिन चीज़ें हम सीख सकते हैं ऐसे भी कि आप आर माइनस थ्री से डिवाइड डिवाइड करोगे ना तो यहाँ पे तीन डिग्री की इक्वेशन फिर बन जाएगी, इसलिए वो बहुत लेंथी हो जाएगा, इसलिए हमने वैसे नहीं करा। ठीक है, तो आप देख लेना एक बार इसको, मैंने बाकी इस तरह से तो सॉल्व करा ही दिया।